सी एक्स ओ की लाइन को इनेबल कर देता है और बेसबैंड क्लॉक को इनेबल, सबसे पहले वो बेसबैंड क्लॉक की सप्लाई को इनेबल करता है, फिर आपको बेसबैंड क्लॉक सीपीयू से मिलता है, फिर उसके बाद में आपके पावर के अंदर आपके एस पी एम आई जो प्रोटोकॉल्स होते हैं, लॉजिक सिस्टम होता है, उसको इनेबल किया जाता है। आप देखिए वो इनेबल हो जाता है, मतलब जब आप पावर की दबाएंगे तो उस टाइम पे वो रीसेट होगा ताकि पुराना जो भी था वो वापस जीरो पे आ जाएगा, और उसके बाद जब एल फाइव के वोल्टेज बन जाएंगे तब इसके बाद ये, ये भी आपकी सप्लाई सीपीयू को मिलती है।
वोल्टेज नहीं मिलेंगे। एल फाइव के वोल्टेज।
अगर ये भी नहीं मिलेंगे तो भी आपका पोर्ट नहीं बनेगा, और अगर सीपीयू को ये तीन वोल्टेज नहीं मिलेंगे तो पोर्ट नहीं बनेगा। और आप जितना भी कोशिश करें डीपीडीएम की लाइन को चेक कर लें या सीपीयू रिवॉल्व कर लें, क्योंकि उसकी भी इन वोल्टेज है। अब इसके बाद
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
हाँ मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि पावर, पावर आपका किस तरीके से अपने सीक्वेंस से अपने फ़ोन को ऑन कराता है। सो बेसिकली आज मैं आपको पावर सीक्वेंस समझाने वाला हूं। और YouTube में अगर आपने ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो देख रहे हैं Devratn Agrawal के ऑफिशियल चैनल पे, इसको मेरी मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है दोस्तों। और अगर आप आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि यहाँ से आप इतना सब सीखेंगे जो मुझे लगता है कि किसी बेसिक इंस्टीट्यूट में तो बिल्कुल भी आपको ये सीखने नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज मैं आपको पावर सीक्वेंस सिखाने वाला हूँ। ये है क्वालकॉम के P M eight nine five three का पावर सीक्वेंस, जिस इस एक आईसी से हम बाकी सारी आईसी को कैसे बूट होती है सो हम देखेंगे कि कितने डीप लेवल पे अगर हम इस आईसी में जा सकते हैं। जैसे बहुत सारे टेक्नीशियंस या बहुत सारे टीचर्स आपको ये सिखाते होंगे कि जहाँ पे पावर सीक्वेंस बूट होता है तो पहले बक बनता है, फिर एलडीओ बनता है, फिर इस तरीके से सारी चीज़ें होती हैं। तो आइए अब रियलिटी क्या है, तो आइए रियलिटी को फेस करते हैं और पावर बूट सीक्वेंस को पढ़ते हैं। दोस्तों ये पावर बूट सीक्वेंस अगर मैं थोड़ा जूम करूँ, सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा जो सीक्वेंस में जा रहा होगा, टी वन टी टू और इस तरह से यहाँ पर टी एटीन तक जा रहा है। टी का मतलब ट्रिगरिंग होता है दोस्तों, तो इस तरह से ये ट्रिगर कर रहा है कि पहले ये ट्रिगर करेगा फिर ये ट्रिगर करेगा, तो इस तरीके से ये यहाँ पर हमारा पावर सीक्वेंस ऑन होगा। तो आइए इस पावर सीक्वेंस को हम चेक करते हैं और देखते हैं बेसिकली कि सबसे पहले क्या सारी चीज़ें होती हैं। तो आइए मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा और थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। सो इतना मेरे लिए काफ़ी है और यहाँ पे पेन लेता हूँ। पहले मैं आपको इतने लेवल तक समझाता हूँ, उसके बाद फिर उसको नीचे करेंगे और धीरे धीरे हम देखेंगे कि सॉफ्टवेयर कब आपका हैंडसेट लोगो पर आएगा, कब आपका सेट हैंडसेट को वो बोलेगा कि भाई आप सॉफ्टवेयर ऑन कर दो है, प्रोग्रामिंग को चालू करो और सारी कोडिंग को ऑन करके आपके फ़ोन का डिस्प्ले दिखा दो। तो अब बात करते हैं, सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे लिखा है पावर ऑन ट्रिगर, मतलब पावर ऑन ट्रिगर करने के लिए वो कह रहा है may Must stay assert and until V R G L five is enable. इसका मतलब ये होता है कि आपको पावर की तब कब तक दबानी है, तब तक जब तक कि एल फाइव ना बन जाए। So V R G L five, तभी हम बोलते हैं ना तीन सेकंड तक दबाए रखनी होती है। किसी किसी मोबाइल में चार सेकंड लग जाते हैं, किसी किसी मोबाइल में पाँच सेकंड लग जाते हैं, किसी मोबाइल में दस सेकंड लग जाते हैं। सो बेसिकली आपको पावर की आप जब दबाते हैं, मान लीजिए ये पावर की है और जब आप इसको प्रेस करते हैं तो ये बेसिकली ग्राउंड के साथ में शॉर्ट होती है और इस टाइम पे पावर की एक टिगरिंग करती है और टिगरिंग करके जब तक जब तक एल फाइव न्यू ऑन कर ले तब तक इसको हमें दबाए रखना होता है, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखिए कीवर्ड पावर ऑन और नॉट पावर ऑन यहाँ पे दिया हुआ है, बट यहाँ पे आप देखेंगे प्री पावर ऑन सीक्वेंस और U V L O on, ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हम पावर की को प्रेस करते हैं तो सबसे पहले एस पी एम आई लॉजिक जो कि हमारे पावर के अंदर होती है वो रिसेट होती है और वो रिसेट होगी तो ही वो सारी सीक्वेंस को फिर से टी वन से लेकर टी एटीन तक लेकर आएगी। सो बंद होने के बाद वो वापस रिसेट होती है और जब बंद होने के बाद वो वापस रिसेट हो जाती है और जैसे ही ऑन करते हैं तो रिसेट होकर वो वापस टी वन तक आ जाती है। सो आप देखेंगे यहाँ पर जैसे ही हम प्राइमरी, अच्छा यहाँ पर लिखा हुआ है प्राइमरी पी ओ एन मतलब पावर ऑन सीक्वेंस बिगिन, यहाँ से चालू होता है। सबसे पहले आप देखिए V R E G S four की सप्लाई बनती है, तो वी रैग, इसको वी रैग बोलूँगा मैं, इसको वी रैग मतलब voltage regulator. So voltage regulator की सप्लाई दो वोल्टेज बनाता है जो कि एक हायर एल डी ओ से बनता है। और ये हायर एल डी ओ अगर जो भी मेरे स्टूडेंट देख रहे होंगे उनको पता होगा, क्लास में बहुत अच्छे से डीप लेवल पे बताया है किस तरह से without circuit diagram higher LDO की लाइन चेक करना है, कैसे इसका आउटपुट चेक करना है। सो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे हायर एल डी ओ की लाइन जैसी बनती है तो सबसे पहले आप देखिए, आप जैसे ही पावर की दबाते हैं तो सबसे पहले एल फाइव तो बनेगा ही, पर कुछ सेकंड के अंदर इन बोलते हैं ना जिसको बिल्कुल एक सेकंड के भी अंदर, जिसको हम बोलते हैं कि मिली सेकेंड में आपका एस फोर की सप्लाई बनती है और वो हमारे इस एल डी ओ को जनरेट करती है। यहाँ पर एस एम पी एस जो कि एक ऐसा पावर के अंदर एस एम पी एस होता है और जो इसको जनरेट करती है, जिसमें कोडेक भी होते हैं। और मैं बात करूँ L four, L five, L six, seven, sixteen, nineteen, twenty और ट्वेंटी वन, जिसमें से हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है एल फाइव। ये एल फाइव को जनरेट करना, तो ये हायर एल डी ओ से मिलकर जनरेट होता है। उसके बाद में फिर हम आ जाते हैं टी वन से फिर टी टू में। टी टू में आप देखिए कि जी पी आई ओ का एक सिस्टम होता है और ये बात करें ये बेसिकली यहाँ पर ये जी पी आई ओ के सिस्टम में ये इंटरनली होती हैं जो ये सिस्टम इनेबल करता है अपने आप को, तो इसको हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। G P I O mode for bypass, तो इसको हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम डायरेक्ट आ जाते हैं टी थ्री पर, ठीक है। सो, यहाँ पे आप देख रहे होंगे boost force by bypass for external bypass chip source L eight से लेकर एल फिफ्टीन तक। तो ये एक्सटर्नल सप्लाई को एनेबल कराएगा, बट हम इस पर हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं है। हम आ जाएंगे टी टू के बाद डायरेक्ट टी थ्री पर। टी थ्री पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर वी रेज एस सेवन की सप्लाई ऑन होती है, जो आपके मेमोरी की सप्लाई है। आप देखिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर मेमोरी के लिए मेमोरी के लिए पावर दिया जाता है वी रे सप्लाई से, जो कि सीपीयू से आपको मिलता है और ये सीपीयू को जाता है। और ये मेमोरी मतलब रैम को नहीं, ये सीपीयू को जाएगा। वीडीडी एमएक्स यहाँ पर बताया गया है। उसी के प्रकार आपको यहाँ पर एक और सप्लाई बनती है टी फोर, टी थ्री के बाद टी फोर, जिसमें ये वी डी डी सी एस और सी एस मतलब हमारे सीपीयू के कोर होते हैं। सो, हमारे सीपीयू के कोर डिवीज़न पे ये वोल्टेज जाएंगे, जैसे हमारे ऑक्टा कोर प्रोसेसर, तो इतने सारे कोरों को अलग अलग वोल्टेज देने के लिए ये कोर प्रोसेसर होता है। तो बेसिकली यहाँ पर हमारा जाएगा। फिर उसके बाद आप देखिए दोस्तों, फिर उसके बाद एक और बक बनता है एस फाइव एस सिक्स। तो यहाँ पर दो कोयलों का नाम लिया गया है क्योंकि एस फाइव एक हो गया, एस सिक्स ये। सो यहाँ पर ए पी सी कॉइल बनती है और ये वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे फ़ोन को बनने के लिए। तो ये भी हमारे कोड्स होते हैं। और यहाँ पर किसी किसी मोबाइल में ए पी सी जीरो भी होता है, ए पी सी वन भी होता है, और बेसिकली जिसमें ये दोनों होता है उसमें ए पी सी वन वाइब्रेट करने के बाद ऑन होता है। सो जनरली जब हम टिकरिंग करते हैं तो सबसे पहले जीरो ही ऑन होता है, मतलब इसको पॉइंट एट वोल्टेज हमारे मिलने चाहिए, तब जाके हमारी सप्लाई ऑन होगी और हम टी फाइव पर आ जाएंगे। ठीक है, तो अब इसके बाद बात करता हूँ टी फाइव के बाद। देखिए जैसे ही हम टी फाइव की सप्लाई से, जैसे ही हम टी फाइव की सप्लाई तक हम पहुंच जाएंगे, उसके बाद आप देखिए M P P one point two five voltage, एक फिर से ही वही बायस वोल्टेज जिसको हम L D O in M S N जिसको हम कहते हैं, तो इस लाइन को भी हमें चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़, हमें पड़ेगी। सो हम टी फाइव के बाद डायरेक्ट टी सेवन पे आ जाएंगे और टी सेवन पे आप देखिए कि जैसे ये सारे बक बन जाते हैं वैसे ही आपका सबसे पहला एल डी ओ जनरेट होता है वी, वी रेज एल फाइव। और तो वी रेज एल फाइव की अगर हम बात करेंगे तो जैसे ही ये जनरेट होता है दोस्तों, तो आप देखिए तो आपका, आपका जो सी एक्स ओ है, मतलब आपकी जो क्रिस्टल लगा हुआ है वो इनेबल होता है। ठीक है, क्लॉक जनरेट इनेबल होता है। और आप देखिए एक लाइन नीचे जा रही है, ये लाइन, तो अगर मैं इस लाइन को देखूंगा क्योंकि एल फाइव ही क्लॉक को जनरेट करती है, और तो यहाँ पर आप देखिए जैसे ही यहाँ पर 19.2 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक सिग्नल आपके जनरेट होंगे जो बेसबैंड क्लॉक को, और जब ये आपको जब ये पावर इसको जनरेट कर देगा तो बेसिकली ये बेसबैंड क्लॉक के लिए एक ई एन सिग्नल भेजता है सीपीयू को, और सीपीयू को पता चल जाता है और सीपीयू फिर उसको बेसबैंड क्लॉक की फिर से सप्लाई रिवर्स भेजता है। उसके बाद में तब जाके फिर नेक्स्ट काम होगा। सो एल फाइव जनरेट जैसी हो जाएगा, आप देखिए ब्लैक यहाँ पे लिखा हुआ है baseband clock E N enable. So basically ये इसको एक बेसबैंड क्लॉक ई एन भेजता है, तब वापस सीपीयू उसको बेसबैंड क्लॉक की सप्लाई भेजता है। तो आपने देखा होगा एल फाइव यहाँ तक हमारा फ़ोन, जैसे बोलते हैं ना टिकट दबाया एल फाइव जनरेट हो गई, सो यहाँ पर हमारी एल फाइव जनरेट हो जाती है। अब इसके बात करेंगे तो इसके बाद फिर क्या होता है, इसके बाद में अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ तो इसके बाद में अगर मैं आपको इसके बाद अगर बताऊं तो इसके बाद में एक्सो की लाइन पर वोल्टेज जाते हैं जो कि एल डी ओ ट्वेंटी से जाते हैं, जो कि 1.8 वोल्टेज होते हैं। और ये जो हमारे एक्सो की लाइन होती है यही हमारे इस क्लॉक को हमारे एक तरह से इनपुट होता है। अगर ये लाइन नहीं जाएगी तो भी हमारा क्लॉक नहीं बनेगा। सो, अगर हम बात करेंगे वी रेज एल सेवन इसके बाद जनरेट होता है। और अब आप देखिए जो वी रेज बना था अब वो छोटे छोटे भागों में टूट गया है, मतलब हायर एल डी ओ यहाँ पर आप देखिए छोटे छोटे भागों में टूट गया है। तो जो हायर एल डी ओ बनता है वही हमारे जब इनपुट में वी रेज में इन होते हैं तो ही छोटे छोटे एल डी ओज आउट होते हैं। सो वी रेज एल सेवन निकल गया। अब वी रेज एस थ्री की बात करेंगे वन पॉइंट टू फाइव, तो ये एक वोल्टेज बनता है जो हमारे L one, L two, L three, L twenty three को बनाता है। मतलब ये बेसिकली वापस हमारे एल डी ओ सेक्शन में वी रेज में इन होता है और हमारे ये एल डी ओज को बनाता है, जिसमें हम बात करेंगे B D D P X. So V D D P X, P X one से लेकर टू थ्री फोर फाइव, तो ये सारी चीज़ें बेसिकली सीपीयू के पार्ट होते हैं और इसको सीपीयू को वोल्टेज देना होता है। और डीडीआर आप देखेंगे रैम का पार्ट होता है। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें रैम, मतलब ये देखा जाए तो ये वोल्टेज बनने के बाद ये हमारे सीपीयू को वोल्टेज देता है 1.25। अब इसी आप अगर टी नाइन के बाद में टी टेन पे जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर एल पी डी डी आर मतलब रैम के वोल्टेज। तो यहाँ पर आप देखिए तो रैम के वोल्टेज को जस्ट हाफ कर दिया गया है। सो यहाँ पे पॉइंट सिक्स यहाँ पर वोल्टेज दिए गए हैं। सो आप देखिए तो ये वी रेज एस थ्री का जस्ट हाफ होता है, मतलब अगर आप बात करें जितना वी रेज में बनेगा उतना ही रैम की सप्लाई को मिलेगा। तो ये फिक्स एक वोल्टेज होता है। अगर ये वोल्टेज ना जाए तो रैम की सप्लाई भी आपकी ऑन नहीं होगी। सो ये रेफरेंस वोल्टेज होते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर एक डिवाइडर रजिस्टर लगाकर इसके साथ में ये सप्लाई यहाँ से आप ये वाली सप्लाई यहाँ से निकाल सकते हैं। सो डिवाइडर रजिस्टर निकाल लगाकर भी आप ये सप्लाई यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये वाली सप्लाई आपकी हो जाएगी। तो जैसे आपने देखा तो ये वाली सप्लाई भी हो गई, तो ये वाली सप्लाई आप निकाल सकते हैं। तो ये सप्लाई के बाद ये सप्लाई बनती है। अब मैं बात करूंगा उसके बाद वी रेज एल थ्री बनता है, जो कि आप देखिए पी एल एल मतलब जिसको हम power loop lock, power loop lock जिसको, सो आप देखिएगा यहाँ पर तो डी एस I मतलब डिस्प्ले सीरियल इंटरफेस या पावर लूप लॉक जो जो होता है ये सप्लाई जाती है और ये सप्लाई सीपीयू में जाकर इन होती है। ये सारे सीपीयू को मिलने वाले वोल्टेज हैं, पर जब तक ये वोल्टेज नहीं मिलेंगे तो आपका डिस्प्ले एक्टिव नहीं होगा और मिपी की सप्लाई को एक्टिव नहीं करेगा। सो उसके बाद दो, दोस्तों जब टी इलेवन तक आपका सारा काम हो जाता है तो टी ट्वेल्व में आपका स्लीप क्लॉक इनेबल होता है। अब देखिए स्लीप थोड़ा देखिएगा, स्लीप क्लॉक इनेबल हो जाने के बाद जो आपको पता है 32.768 किलोहर्ट्ज़ के होते हैं। जैसे आपको बता दूं पहले आरटीसी लगे होते थे, वैसे ही आप इनबिल्ट आरटीसी होते हैं जिसको हम स्लीप क्लॉक के नाम से जानते हैं। सो ये 32.768 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी बनाते हैं। तो ये भी हमें चेक करना होता है कि फ्रिक्वेंसी बन रही है कि नहीं बन रही है। अगर ये यहाँ पर नहीं बन रहे हैं तो भी आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा। अच्छा, इसके बाद में और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर और तो चलिए इसके बाद में और हम बात करें स्लीप क्लॉक के, ये thirty two point six seven eight वाली आपकी जो सप्लाई है, ये फ्रिक्वेंसी सप्लाई एक्टिव हो जाती है। उसके बाद आप देखिए एक वी वी रेज एल थर्टीन जो कि three point one two voltage के साथ बनते हैं और जो आपको U S B H S मतलब हाई स्पीड और आपकी कोडेक माइक वायर इन सबको मिलते हैं। तो ये हमारे एक्टिव होने के बाद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसी से हमारा यू एस बी कनेक्टेड भी होता है थ्री पॉइंट वन। अगर ये वोल्टेज नहीं मिलेंगे, ये ये भी आपकी सप्लाई सी पी यू को मिलती है, अगर ये भी नहीं मिलेंगे तो भी आपका पोर्ट नहीं बनेगा और अगर सीपीयू को ये तीन वोल्टेज नहीं मिलेंगे तो पोर्ट नहीं बनेगा। और आप जितना भी कोशिश करें डीपीडीएम की लाइन को चेक कर लें या सीपीयू रिवॉल्व कर लें, क्योंकि उसकी भी इन वोल्टेज है। अब इसके बाद बात करेंगे कि इस वोल्टेज के बाद आपका एक L eight two point nine voltage बनता है जो एम एम सी नैंड का वी सी सी होता है। तो आपको तो पता ही है कि ये पार्ट बनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये वोल्टेज नहीं बनेगा तो ऑटो पोर्ट में सेट आ जाएगा। फिर उसके बाद में वी रेज एल ट्वेल्व होता है, जो कि यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये पी एस टू होता है। सो दोस्तों पी एस टू जैसे कि मैंने बताया, जैसे P X one, P S two, P S three, ये ना एक तरह से मेमोरी पार्ट है। जैसे हम बात करें सी पी यू अपनी जो मेमोरी होती है उसको एस डी का एक कार्ड समझता है, एस डी कार्ड, एक एक्सटर्नल कार्ड, इंटरनल कार्ड। तो ये सी पी यू का इंटरनल कार्ड है और ये सी पी यू का एक्सटर्नल कार्ड है। सो बेसिकली सी पी यू अपने इंटरनल कार्ड के लिए भी एक यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं ना एस डी, जैसे हम बोलते हैं कार्ड है ना। सो बेसिकली एल ट्वेल्व भी बनना चाहिए। तो ये हमारे C P U M M C को भी एक कार्ड समझता है, तो उस कार्ड के रूप में यहाँ पे सी पी यू को वोल्टेज दिए जाते हैं। और वी रेज एल इलेवन भी यहाँ पर ये हमारा एक्सटर्नल कार्ड है, तो ये भी वोल्टेज बनना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि जैसे ही आपने देखा कि क्लॉक सिग्नल इनेबल हो जाते हैं, और क्लॉक सिग्नल आपने नोटिस किया होगा कि ये सिग्नल आपके तभी एनेबल हो जाते हैं जब वी रेज एल फाइव बनता है, तभी वो आपको सी एक्स ओ की लाइन को एनेबल कर देता है और बेसबैंड क्लॉक को एनेबल, सबसे पहले वो बेसबैंड क्लॉक की सप्लाई को एनेबल करता है, फिर आपको बेसबैंड क्लॉक सीपीयू से मिलता है। फिर उसके बाद में आपके पावर के अंदर आपके एस पी एम आई जो प्रोटोकॉल्स होते हैं, लॉजिक सिस्टम होता है, उसको एनेबल किया जाता है। आप देखिए वो एनेबल हो जाता है, मतलब जब आप पावर की दबाएंगे तो उस टाइम पे वो रीसेट होगा ताकि पुराना जो भी था वो वापस जीरो पे आ जाएगा। और उसके बाद जब एल फाइव के वोल्टेज बन जाएंगे तब इसके बाद एल फाइव के वोल्टेज बनने के बाद ये वापस फिर से स्टार्ट होने के लिए एनेबल होगा। और एनेबल होने के बाद आप देखिए तो वो बेसिकली पावर ऑन रीसेट की सप्लाई सीपीयू को बताएगा, और सीपीयू को बताने के बाद सीपीयू उसको पीएस मतलब पावर सीक्वेंस होल्ड की सप्लाई भेजेगी, जिससे वो आपको बोलेगी कि ये जितने भी सारे जो वोल्टेज आ रहे हैं, आपको जो बोलेगी ये जितने भी सारे जो वोल्टेज आ रहे हैं एल एल एस, तो ये सारे वोल्टेज को वो होल्ड रख लेगी। यही वजह होती है कि इनके फ्लक्चुएशन होते रहते हैं।
तो ये होल्ड यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और उसके बाद में आप पावर ऑफ ट्रिगर, जैसे आप बोलते हैं ना पावर ऑफ ट्रिगर कर देंगे तो यही सारी चीज़ें आपकी सारी की सारी ऑफ भी हो जाएंगी। सो दोस्तों उस उसके पीएस होल्ड मिलने के बाद फिर आपका काम करता है आपका पावर ऑन सीक्वेंस में सॉफ्टवेयर। सो सॉफ्टवेयर आपके बेसिकली एल वन से लेकर आप देखिए L two three four five नहीं है क्योंकि फाइव सीक्वेंस में आ गया, सिक्स सेवन एट नहीं है, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन नहीं है, फोर्टीन फिफ्टीन फोर्टीन है, फिफ्टीन है, sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty two so twenty one. तो ये सारी चीज़ें जो ये हमारे एल डी ओ के वोल्टेज हैं ये भी पावर ही बनाएगी, पर इनको सॉफ्टवेयर के थ्रू कंट्रोल किया जाएगा और इस तरीके इस तरीके से पावर ऑन सीक्वेंस आपका ऑन हो जाएगा। तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ और एक बार मैं फिर से इसको रिपीट कर देता हूं। तो दोस्तों देखिए, जैसे ही आप पावर की दबाएंगे तो एल फाइव इनेबल होना चाहिए और सबसे पहला वोल्टेज वी रेज एस फोर की सप्लाई बनती है जो कि हायर एल डी होता है, जो हमारे इस एल डी को ऑन करता है। फिर उसके बाद में हमें टी टू हमें चेक नहीं करना, टी थर्टी थ्री पे हमें आ जाना है क्योंकि ये जी पी आई ओ हमारे सी पी यू का इंटरनली पार्ट है। अब हम बात करेंगे वी रेज एस सेवन बनता है जिसकी वजह से हमारे मेमोरी को, कोर को और एक A P C core C P U को वोल्टेज मिलते हैं और ये बक वोल्टेज होते हैं हमारे। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर ये देखिए सीपीयू के कोर के बाद में यहाँ पर वी रेज एल फाइव एनेबल हो जाता है, जिसके बाद सी एक्स ओ बन जाती है। सी एक्स ओ मतलब आपकी आपकी जो क्लॉक सिग्नल है वो एक्टिव हो जाती है नाइनटीन पॉइंट टू, जो आपको बेसबैंड क्लॉक जो सीपीयू उसको तब जाके बेसबैंड क्लॉक भेजता है। पर वो बनने से पहले भी अगर मैं बात करूँ आपका बाकी ये एक्सो के वोल्टेज, आपके यूएसबी के वोल्टेज, आपके रैम के वोल्टेज, आपके यहाँ पर भी आपको देखिए रैम के वोल्टेज आ रहे हैं, आपके डिस्प्ले के वोल्टेज, आपकी यूएसबी के वोल्टेज, आपके नैंड के वोल्टेज, मेमोरी के वोल्टेज, ये एसडी कार्ड है जो इंटरनल कार्ड जिसको हम बोलेंगे S D M M C card for V D D, इसके वोल्टेज मिल जाने के बाद में तब जाके S P M I logic on होता है और वो आपको पावर ऑन रीसेट की सप्लाई भेजता है और वो पावर ऑन रीसेट सीपीयू के थ्रू पीएस होल्ड पाकर वो स्टेबल हो जाता है और उसके बाद जाके सॉफ्टवेयर ऑन हो जाता है। सो देखो कैसा लगा ये सॉफ्टवेयर पावर ऑन सीक्वेंस का गेम, मुझे बताएगा जरूर कमेंट करके, और मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है दोस्तों। और अभी अगर इस बैच में आपको बुकिंग करानी है तो आप प्लीज़ आ सकते हैं और दो नंबर मैं दे रहा हूँ, दोनों नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Thank you very much. से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकाल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये।
जी।
तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। ठीक है दोस्तों।